जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का झारखंड माटी एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे। आइए तो computer के अगले चैप्टर पे हम लोग आ गए हैं। आज हम लोग जो मुख्य रूप में पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे computer network. Computer network में हम लोग चीज़ों को पहले समझेंगे, उसके बाद में जो वो यहाँ से जो भी प्रश्न बनेंगे वो सारे प्रश्नों को भी हम लोग यहाँ पे समझने वाले हैं। computer network तो आप सभी अच्छे से भली भांति समझते ही हैं कि computer network होता क्या है, है ना। computer network दरअसल दो या दो से अधिक कंप्यूटरों को जो पेरिफेरल्स यानी बाह्य उपकरणों जैसे स्कैनर, प्रिंटर और फैक्स आदि का अंतः संबंधन यानी इंटरकनेक्शन है। चलिए एक बार फिर से आसान भाषा में समझते हैं। कहता है कि डेटा, सूचना, संसाधनों और कार्यों की साझेदारी करने के उद्देश्य से उद्देश्य के लिए ही computer network का प्रयोग किया जाता है। जैसे डेटा का कोई डाटा हो, कोई इंफॉर्मेशन हो या कोई रिसोर्सेस आदि और कार्यों के साझेदारी यानी शेयरिंग करने के उद्देश्य के लिए computer network का प्रयोग जो वो किया जाता है। आप सभी को पता है कि कोई भी डाटा अगर एक जगह से दूसरे जगह भेजा जाता है तो उसके लिए computer network की आवश्यकता होती है, है ना। computer network यूजर्स को नेटवर्क पर केबल या तो फिर मॉडेम का उपयोग करके सूचना यानी इंफॉर्मेशन साझा करने की तथा स्थानांतरण करने की अनुमति देता है। computer network में भी किसी एक computer का नेटवर्क पर नियंत्रण होता है, नहीं होता है, है ना। कहता है कि computer network में किसी एक computer network का नियंत्रण नहीं होता है, बल्कि प्रत्येक computer का होता है। उसमें से किसी नेटवर्क में कम्युनिकेशन को बनाए बनाए रखने के लिए क्या है कि चार अवयवों की आवश्यकता पड़ती है यानी ज़रूरत पड़ती है। जैसे एक हो गया प्रेषक यानी सेंडर। प्रेषक वह उपकरण होता है, वह device होता है जिसके पास डेटा हो और उसे नेटवर्क से जुड़े अन्य उपकरणों पर भेजने की आवश्यकता यानी आवश्यकता हो। एक तो पहला हो गया प्रेषक जो भेजने वाला हो। दूसरा हो गया माध्यम, माध्यम यानी मीडियम। एक युक्ति यानी device से दूसरी युक्ति में आंकड़ा यानी डाटा जो स्थानांतरण होता है, ट्रांसफर करने के लिए जिस चीज़ की आवश्यकता होती है उसे जो वो आ, कह सकते हैं कि पारेषण माध्यम या ट्रांसमिशन मीडियम कहते हैं। जैसे तार हो गया, केबल हो गया आदि जो वो एक माध्यम हो गया। तीसरा इसमें होता है प्राप्तकर्ता यानी रिसीवर, है ना। तीसरा इसमें क्या कौन होता है तो वो होता है रिसीवर यानी प्राप्तकर्ता। यह एक ऐसी युक्ति है यानी device है जो नेटवर्क पर अन्य युक्ति से आंकड़े की उम्मीद जो वो करता है यानी एक्सपेक्ट करता है। और यहाँ पे चौथा होता है भेजने तथा प्राप्त करने की कार्य विधि या तो फिर प्रोटोकॉल। तो ये चार चीज़ें जो वो मुख्य रूप में विशेष रूप में जो वो देखने को मिलता है computer network में संचार को बनाए रखने के लिए इन चार एलिमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो ये चारों एलिमेंट्स के बारे में आपको याद रखने हैं। आइए एक एक करके हम सारे प्रश्नों पे आते हैं। पहले सारे प्रश्नों को हम लोग समझेंगे, उसके बाद में चीज़ों को जो वो एक एक करके समझेंगे।
पहला सवाल है कि ट्रा-, टेलीविजन ट्रांसमिशन किसका उदाहरण है? तो टेलीविजन ट्रांसमिशन जो है वो सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन का उदाहरण है। ऑप्टिकल फाइबर जिस सिद्धांत पर कार्य करता है वह क्या है? तो वह पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ऑप्टिकल फाइबर आपने पढ़ा होगा साइंस में, फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा यहाँ पे कि ऑप्टिकल फाइबर जो काम करता है वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। वाईफाई का पूरा नाम क्या है? तो कई बार सवाल यह रिपीट भी किया गया है। तो वायरलेस फिडेलिटी इसका जो वो पूर्ण रूप होता है, कई बार यहाँ से इसका पूरा नाम जो वो पूछा जाता है वाईफाई का, है ना, वायरलेस फिडेलिटी। संयुक्त संकेत में निहित आवृत्तियों की सीमा को क्या कहते हैं? तो उसे बैंड विड्थ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बैंड विड्थ कहा जाता है। अगला सवाल है कि विभिन्न सर्वर तथा कार्य स्थानों के मध्य संपर्क स्थापित करने का कार्य जो करता है वो कौन करता है? तो टर्मिनल एक्सेस पॉइंट जो वो सर्वर तथा कार्य स्थानों के मध्य में संपर्क स्थापित करने का कार्य जो वो करता है। आईएमएपी प्रोटोकॉल में उपयोग किया जाता है तो वो किया जाता है ईमेल का प्रयोग किया जाता है। डेटा कम्युनिकेशन के लिए नियमों का संचय क्या कहलाता है? तो डेटा कम्युनिकेशन में के लिए नियमों का संचय जो है वो प्रोटोकॉल्स कहलाता है, है ना। अभी थोड़ी देर पहले हमने इसकी चर्चा, इसके बारे में चर्चा भी किया। अगला सवाल है कि ब्रॉडबैंड को computer से जोड़ने के लिए प्रयोग करते हैं तो स्विचिंग का प्रयोग जो वो मुख्य रूप में करते हैं। इंटरनेट कार्य करता है तो केवल पैकेट स्विचिंग पर जो वो काम करता है। इंटरनेट जो वो कार्य करता है वो केवल पैकेट स्विचिंग पर काम करता है। ईथरनेट के एक डेटा फ्रेम में डेस्टिनेशन पते का आकार कैसा होता है? तो 6 बाइट का आकार का होता है। तो ईथर, ईथरनेट के एक डेटा फ्रेम में डेस्टिनेशन पते का आकार जो होता है वो 6 बाइट का होता है। सूचना प्रौद्योगिकी नेटवर्क में रिपीटर का प्रयोग होता है। तो याद रखेंगे सूचना प्रौद्योगिकी नेटवर्क में रिपीटर का जो प्रयोग होता है वो भौतिक परत यानी फिजिकल लेयर में इसका जो वो प्रयोग होता है। इंटरनेट जैसे सार्वजनिक नेटवर्क पर सुरक्षित निजी कनेक्शन स्थापित करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो इसमें से किसका प्रयोग होता है? तो वीपीएन का प्रयोग किया जाता है। कई बार इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क इसका जो वो फुल फॉर्म है। तो इंटरनेट जैसे सार्वजनिक नेटवर्क पर सुरक्षित निजी कनेक्शन स्थापित करने के लिए उपयोग किसका किया जाता है? तो वीपीएन का उपयोग किया जाता है। वीपीएन का अगर आपसे पूरा पूरा नाम पूछ ले तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क इसका जो वो फुल फॉर्म है। समान प्रोटोकॉल वाले नेटवर्कों को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है तो राउटर का प्रयोग जो वो किया जाता है। राउटर, हब, स्विच, गेटवे तथा रिपीटर्स क्या है? तो ये सभी कनेक्टिंग device है। ओएसआई का पूर्ण रूप क्या है? तो ओएसआई का पूर्ण रूप ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन इसका जो वो फुल फॉर्म है।
अगला सवाल है कि डिजिटल सर्टिफिकेट के परिप्रेक्ष्य में एसएसएल का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है secure socket layer. Secure socket layer इसका जो वो फुल फॉर्म होता है। टीसीपी कनेक्शन में संचार होता है तो टीसीपी कनेक्शन में जो संचार होता है वो फुल डुप्लेक्स का संचार होता है। डेटा प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः किसका प्रयुक्त इकाई क्या है? तो बीट पर सेकेंड में जो वो डेटा प्रेषण की गति को मापने की इकाई है। तो कई बार सवाल पूछा जाता है कि डेटा प्रेषण की गति को मापने के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है, तो बीट पर सेकेंड का प्रयोग होता है। नेटवर्क में संक्षिप्त संदेश जो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन को जाता है वो क्या कहलाता है? तो वो टोकन कहलाता है। क्या कहलाता है? टोकन कहलाता है। computer में एक एप्लीकेशन से दूसरे एप्लीकेशन में सामग्री का अंतरण क्या कहलाता है? तो computer में एक एप्लीकेशन से दूसरे एप्लीकेशन में जो भी सामग्री का अंतरण होता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है डायनामिक डेटा एक्सचेंज। क्या कहलाता है? डायनेमिक डेटा एक्सचेंज कहलाता है, जिसमें से computer में एक एप्लीकेशन से दूसरे एप्लीकेशन में सामग्री का अंतरण होता है। एफडीडीआई का पूर्ण रूप क्या है? तो fibre distributed data interface. Fibre distributed data interface इसका जो वो फुल फॉर्म है। कंप्यूटर नेटवर्क में नोड्स ऐसे उपकरण हैं जो डेटा को कंज्यूम तथा टर्मिनेट करते हैं। तो कंप्यूटर नेटवर्क में नोड्स एक ऐसा उपकरण है जो कि डेटा को कंज्यूम तथा टर्मिनेट करता है। वह युक्ति जो एक लेन में फ्रेम्स को ट्रांसमिट करती है वो क्या कहलाती है? तो वो ब्रिज कहलाती है। तो वह युक्ति यानी ब्रिज एक ऐसी युक्ति है जो एक लेन में फ्रेम्स, फ्रेम्स को ट्रांसमिट जो वो करती है। अगला सवाल है कि न्यूनतम कम्युनिकेशन गति क्या होती है? तो twisted pair cable. Twisted pair cable जो है वो न्यूनतम कम्युनिकेशन गति होती है। वह डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन जिससे डेटा या जानकारी एक सेंट्रल computer के माध्यम से पारित होती है वो क्या कहलाती है? तो स्टार नेटवर्क उसे कहा जाता है। इंटरनेट पर उपस्थित विभिन्न सूचनाओं का उपयोग करने की अनुमति देता है। तो इंटरनेट पर उपस्थित विभिन्न सूचनाओं का उपयोग करने की अनुमति जो देता है उसे गेटवे कहा जाता है। टीसीपी या आईपी का अन्य नाम क्या है? तो इसे डीओडी मॉडल भी कहा जाता है। तो टीसीपी या आईपी का पूर्ण अन्य नाम क्या है? तो इसे डीओडी मॉडल भी कहा जाता है। आईपीवी6 का एड्रेस आकार क्या है? तो इसका आकार जो होता है वो 128 बीट या फिर हेक्साडेसिमल संख्या जो कि है, है ना, 128 बीट जो वो इसका एड्रेस साइज है। IPv4 का एड्रेस आकार यानी एड्रेस साइज क्या है? तो 32 बीट है।
की लॉगर्स, की लॉगर्स तथा एडवेयर क्या है? तो ये दोनों जो वो क्या है, वायरस है। ब्राउजर हाईजैकर, ब्राउजर हाईजैकर क्या है? तो यह computer वायरस का ही एक प्रकार है। तो याद रखेंगे की लॉगर्स, एडवेयर ये सभी computer के वायरस हैं। उसी प्रकार से ब्राउजर हाईजैकर जो वो क्या है, computer वायरस के एक प्रकार हैं। प्रथम computer वायरस का नाम क्या था? तो प्रथम computer वायरस का नाम जो है वो है क्रीपर, है ना। प्रथम बूट सेक्टर्स वायरस क्या है? तो प्रथम boot sectors virus C brain है। प्रथम आईबीएम पीसी ऑपरेटिंग सिस्टम को क्षति पहुंचाने वाला वायरस कौन है? तो वो है सी ब्रेन। तो प्रथम आईबीएम पीसी ऑपरेटिंग सिस्टम को क्षति पहुंचाने वाला यानी नुकसान पहुंचाने वाला जो वायरस है उसका नाम रहता है सी ब्रेन। संचार नेटवर्क जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैसे वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है वो क्या कहलाता है? तो वो वैन कहलाता है। क्या कहलाता है? वैन कहलाता है। नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के अंतर्गत एस डब्ल्यू यू एन है ना, एस डब्ल्यू एन क्या है? तो नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के अंतर्गत एस डब्ल्यू एन जो है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क, है ना, S W A N, S W A N इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क, है ना। वैन का नाम आपने सुना होगा, है ना, वैन इसको बोलते हैं वाइड एरिया नेटवर्क। एक होता है लेन जिसको बोलते हैं लोकल एरिया नेटवर्क, और एक होता है मेन जिसको बोलते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, है ना, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो इसका तीनों का फुल फॉर्म भी आप याद रखेंगे। मोबाइल फोन में प्रयुक्त सीडीएमए प्रौद्योगिकी क्या है? तो code division multiple access, code division multiple access, C से हो गया यहाँ पे कोड, डी से हो गया डिवीजन, एम से हो गया मल्टीपल, ए से हो गया एक्सेस। तो कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस जो कि मोबाइल फोन में प्रयुक्त सीडीएमए जो प्रौद्योगिकी है उसका फुल फॉर्म आपको याद रखनी है। डब्ल्यू एल एल का पूरा नाम क्या है? तो wireless in local loop, wireless in local loop इसका जो वो फुल फॉर्म है। डेटा संचार में प्रयोग किए जाने वाले बीपीएस की ट्रांसमिशन गति कितनी होती है? तो छियानवे सौ इसकी गति जो वो होती है। क्लास सी नेटवर्क के लिए डिफॉल्ट सबनेट मास्क क्या है? तो ये जो वो इसका डिफॉल्ट सब सबनेट जो वो मास्क है। तो याद रखेंगे two five five dot two five five dot two five five dot zero. Modulation एवं डीमॉड्यूलेशन के लिए प्रयोग किया जाता है तो वो मॉडेम का प्रयोग जो वो किया जाता है। अगला सवाल है कि लूप बैक पते को पिंग करते हैं तो पैकेट भेजा जाता है तो उसे आईपी एड्रेस की परतों के माध्यम से भेजा जाता है।
एक वितरित नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन यानी डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन जिसमें सभी डेटा केंद्रीय computer से गुजरते हैं, उसे स्टार नेटवर्क कहा जाता है। तो एक ऐसा वितरित नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन यानी एक ऐसा डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन जिसमें सभी डाटा जो वो सेंट्रल computer से गुजरते हैं, उसे स्टार नेटवर्क कहा जाता है। सबसे निम्न पारेषण गति क्या होती है? तो ट्विस्टेड पेयर केबल, है ना, ट्विस्टेड पेयर केबल जो होता है वो सबसे निम्न पारेषण गति होती है। अगला सवाल है और आज का आखिरी सवाल है कि जो एक से अधिक उपयोगकर्ताओं या उपकरणों को एक संचार लाइन साझा करने की अनुमति प्रदान करता है वो क्या कहलाता है? तो वो डुप्लेक्सर कहलाता है। तो याद रखेंगे, इसका सही आंसर आपको ध्यान रखने हैं। तो इस प्रकार से computer network से और भी कई सारे सवाल बनते हैं। साथ ही साथ में यहाँ से कुछ आपको बेस भी समझना पड़ेगा। जब तक आप इन चीज़ों का आधार नहीं समझेंगे तब तक आप इन चीज़ों को बहुत अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। लेकिन कोई बात नहीं, जब आपने अभी देखा कि कैसे कैसे सवाल बनता है तो इसके बाद में जब हम इन टॉपिक्स को पढ़ेंगे तो वहाँ से आपको चीज़ें अच्छे से कनेक्ट हो पाएंगे, है ना। तो इसके बाद में हम लोग जब ये कंप्लीट क्लास हो जाएगा उसके बाद हम लोग थ्योरी सेशन पे भी आएंगे और वहाँ पे हम लोग सारे थ्योरी सेशन को भी देखेंगे और पूरे बेसिक से हम लोग समझेंगे चीज़ों को। तो उम्मीद करते हैं कि आज का ये क्लास आप सभी को अच्छा लगा होगा। क्लास अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ अगर चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ अंत तक जुड़े रहने के लिए।